सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Samrat medical knowledge को और साथ में दबाएं बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे codistar dx syrup के बारे में। ये दो दवाओं का मिश्रण है, डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड तथा क्लोरफेनिरामिन मेलेट्स। इसके प्रत्येक पाँच एम एल में डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड दस एम जी तथा क्लोरफेनिरामिन मेलेट्स चार एम जी पाया जाता है। बात करेंगे codistar dx syrup के मैन्युफैक्चरिंग की, तो इस सिरप को मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जो 100 एम एल के प्लास्टिक बोतल के रूप में नब्बे रुपया के कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर ईज़िली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे codistar dx syrup का उपयोग किस तरह के खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है, कितनी मात्रा में दिया जाता है, codistar dx syrup का उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है तथा इस सिरप को कब नहीं लेना चाहिए। इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, codistar dx syrup का उपयोग ड्राई कॉफ यानी सूखी खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग एलर्जिक राइनाइटिस में भी किया जाता है। जब व्यक्ति को खांसी होता है, छींके आता है, आंखें लाल हो जाता है और आंखों से पानी आने लगता है, तब इसका उपयोग किया जाता है। साइनस में जब व्यक्ति को सिर दर्द करते रहता है, नाक भरा भरा सा लगता है, नाक में सूजन हो जाता है और बुखार के साथ काफ़ी खांसी होता है, तब भी डॉक्टर द्वारा codistar dx syrup का उपयोग करवाया जाता है। codistar dx syrup का उपयोग कॉमन कॉफ कोल्ड के लिए, कॉमन कॉफ कोल्ड के लक्षण को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। जब व्यक्ति को थोड़ा सा मौसम में परिवर्तन के कारण खांसी होने लगता है, नाक से पतला स्राव निकलते रहता है, सिर दर्द करते रहता है और हल्का बुखार भी रहता है, तब भी डॉक्टर द्वारा codistar dx syrup को प्रिस्क्राइब किया जाता है। अब जानेंगे codistar dx syrup के doses के बारे में, यानी इस सिरप को कितना लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए। तो दोस्तों, एक वयस्क व्यक्ति को पाँच एम एल तीन बार प्रतिदिन दिया जा सकता है तथा दस एम एल दो बार प्रतिदिन दिया जा सकता है। बच्चे को पाँच एम एल सुबह शाम दो बार तथा ढाई एम एल तीन बार प्रतिदिन दिया जा सकता है। अब जानेंगे codistar dx syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, इस सिरप का उपयोग करने के बाद आपको चक्कर आ सकता है, उल्टी हो सकता है, दस्त लग सकता है। ये इनकी कुछ साधारण साइड इफ़ेक्ट है। अगर इस तरह के परेशानी आपको दिखे तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिलें और उनके द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें। दोस्तों, codistar dx syrup लेने के बाद किसी भी तरह के मशीनरी काम या गाड़ियां नहीं चलानी चाहिए, क्योंकि codistar dx syrup को लेने के बाद आपको नींद आ सकता है, आलस्य आ सकता है। इसलिए इस सिरप को लेने के बाद वाहन या किसी भी तरह के मशीनरी काम नहीं करना चाहिए। ये आपके जीवन के लिए घातक साबित हो सकता है। दोस्तों, codistar dx syrup के बारे में और किसी भी तरह की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।